नमस्कार, देश दुनिया की खबरों के इस नए एपिसोड पर आपका स्वागत है। आज की सबसे बड़ी खबर सामने निकल के आ रही है भारत से, जहां पर भारत अब एक ऐसी तैयारी करने जा रहा है जिसके बाद भारत का कोई भी पड़ोसी देश, चाहे वो बांग्लादेश हो, पाकिस्तान या फिर चीन, यदि भारत के साथ छोटी सी भी तू तू मैं करते हैं तो डेफिनेटली इन्हें फाइटर जेट से जवाब दिया जाएगा। और इसके लिए भारत और रूस एक बड़ा एग्रीमेंट करने जा रहे हैं, जिसको लेकर के अमेरिका काफी ज्यादा चिंतित है। और दूसरी अपडेट कि इसी चीज की चिंता करते हुए अमेरिका से काफी बड़ा डेलीगेशन भारत पहुंचने वाला है और कुछ जरूरी मुद्दों पर बातचीत की जाएगी। तीसरी अपडेट की डीआरडीओ की तरफ से टाटा मोटर के साथ मिलकर के एक ऐसा व्हीकल तैयार किया गया है जिससे सेना को सेफली एक जगह से दूसरी जगह पर आसानी से ले जाया जा सकता है। पांचवी अपडेट की भारत की जेएसडब्ल्यू ग्रुप ने एक ऐसा आर्मी व्हीकल बनाकर के तैयार कर लिया है जो भारत ही नहीं बल्कि पूरे एशिया में सबसे एडवांस व्हीकल माना जा रहा है। आइए आज के इस वीडियो में सारी इंपॉर्टेंट अपडेट्स आपको बताते हैं। यदि आपको हमारी ये सीरीज पसंद आ रही है तो आज के इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। सबसे पहले और इंपॉर्टेंट अपडेट की बात की जाए तो भारत अब भारतीय वायुसेना की ताकत को और ज्यादा बढ़ाने जा रहा है। इसीलिए भारत सरकार करीब 230 नए फाइटर जेट इंजन को खरीदने के लिए मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के माध्यम से करीब इक्कीस हजार करोड़ रुपए का एक बहुत बड़ा ऑर्डर प्लेस करने जा रही है और ये ऑर्डर हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के हाथ में सौंपा जाएगा, जिससे ये सुखोई जेट इंजन प्रोड्यूस करने वाले हैं और करीब 230 नए इंजन का प्रोडक्शन किया जाएगा। जहां साल 2024 के आंकड़ों के मुताबिक भारतीय वायुसेना के लिए सबसे बड़ा ऑर्डर बताया जा रहा है और आज भारतीय वायुसेना को इसकी सबसे ज्यादा जरूरत भी है। रिपोर्ट्स के मुताबिक भारत चाहता तो ये इंजन किसी और देश से इंपोर्ट करा सकता था, जिस तरीके से हमने अमेरिका से जी ई फोर जीरो फोर या फिर कहें जी फोर वन फोर इंजन की सप्लाई को लेकर के बातचीत की है। अभी तक वो इंजन भारत नहीं पहुंचे हैं और करीब करीब पूरे दस महीनों का डिले हो चुका है, जिसकी वजह से भारत में ना ही इंजन आ पाए हैं, जिससे हमारे जो फाइटर जेट की सप्लाई थी भारतीय वायुसेना के लिए ये भी डिले होती चली जा रही है। लेकिन अब भारत इस बात को बखूबी समझ चुका है कि जल्द ही स्वदेशी रूप से प्रोडक्शन चालू करना होगा, नहीं तो ये विदेशी निर्भरता हमारी भारतीय वायुसेना को धीरे-धीरे वीक करते रहेंगे। और अब फाइनली ये बड़ा फैसला लिया जा रहा है। जानकारी के लिए आपको बता दें कि भारतीय वायुसेना में सुखोई थर्टी एम के आई की संख्या को और ज्यादा बढ़ाया जाना है, इसलिए ये बड़ा ऑर्डर प्लेस किया जा रहा है। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि साल 2024 तक के डेटा के मुताबिक इंडियन एयरफोर्स के पास करीब दो सौ बहत्तर Sukhoi S U thirty M K I fighter jets हैं। इसमें से 200 प्लस जो हैं अभी ऑपरेशनल है। इसके अलावा 12 और फाइटर जेट्स को खरीदने के लिए 2023 में ऑर्डर भी प्लेस किया जा चुका है। फिलहाल इस नए ऑर्डर से लगता है कि संख्या अब और ज्यादा बढ़ने वाली है। बाकी भारत सरकार के इस फैसले पर आप क्या सोचते हैं हमें कमेंट्स में जरूर बताइएगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट की बात की जाए तो भारत की इस बड़ी तैयारी को देखते हुए अब अमेरिका भारत के साथ कुछ नई चीजों पर बातचीत करना चाहता है। रिसेंटली रिपोर्ट्स के मुताबिक अमेरिका के उप विदेश मंत्री रिचर्ड वर्मा 17 से 22 अगस्त तक भारत के दौरे पर रहने वाले हैं। इस यात्रा का मेन मकसद ये है कि किस तरीके से भारत और अमेरिका के बीच में रिश्ते और बायलैटरल संबंधों को और ज़्यादा मजबूत किया जाए। साथ ही वो सिर्फ भारत नहीं बल्कि नेपाल और श्रीलंका का दौरा भी करने वाले हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक यहाँ पर जिन मुद्दों पर चर्चा की जाएगी वो है किस तरीके से क्लीन एनर्जी, इकोनॉमिक डेवलपमेंट और एजुकेशन को आगे बढ़ाया जाए, इन्हीं चीज़ों पर बातचीत की जाएगी। और जो हाई लेवल मीटिंग्स होने वाली हैं उसमें एरोस्पेस इंडस्ट्री, डिफेंस इंडस्ट्री, इसको किस तरीके से आगे बढ़ाया जाए, इस पर बातचीत की जाएगी। फिलहाल सत्रह से बाईस अगस्त तक ये दौरा भारत रहने वाला है, लेकिन सोलह अगस्त को ये नेपाल की भी यात्रा करेंगे। और अमेरिका की ये अनाउंसमेंट जस्ट उस समय की गई है जब भारत ने अनाउंसमेंट कर दी है कि हम फाइटर जेट के इंजन का प्रोडक्शन देश के अंदर बड़े स्केल पर करने जा रहे हैं। और अमेरिका ये बात अच्छे से जानता है कि उसने भारत को ऑलरेडी इंजन सप्लाई में बहुत ज़्यादा डिले कर दिया है। कई एक्सपर्ट्स का तो ये भी मानना है कि पीएम मोदी रूस जाते हैं और इसी नाराजगी को दिखाने के लिए अमेरिका ने इंजन सप्लाई में डिले किया है। लेकिन जब ऑफिशियली तौर पर बातचीत की जाती है तो अमेरिका खुल करके बोलता है कि यहाँ पर कुछ टेक्निकल एरर की वजह से ये सप्लाई डिले हुई है। लेकिन अब अमेरिका इस बात को अच्छे से समझ चुका है कि अगर अब भी इन चीज़ों को रोका नहीं गया, भारत को समझाया नहीं गया, तो भारत डोमेस्टिक लेवल पर इनका प्रोडक्शन करना चालू कर देगा, जिससे अमेरिका को जो होने वाला प्रॉफिट है ये सीधे लॉस में चला जाएगा। बाकी भारत की स्ट्रेटेजी पर आप क्या सोचते हैं कमेंट्स में जरूर बताइएगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट की बात की जाए तो भारत के डीआरडीओ से सामने निकल के आ रही है, जहां पर डीआरडीओ और टाटा मोटर्स ने मिलकर के second generation wheeled armed platform तैयार कर लिया है। यानी कि पहियों पर एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पर लगभग डिफेंस की सारी चीजें एक साथ मिल जाती हैं। फिलहाल ये एट बाई एट व्हीकल है जो कि भारत का अब तक का सबसे ताकतवर हथियार माना जा रहा है, क्योंकि इसके अंदर ऐसी ऐसी टेक्नोलॉजीज लगाई गई हैं जिसे सुनकर के आप हैरान हो जाएंगे। इसमें नाइट विजन इक्विपमेंट है, लो लाइट कंडीशनिंग में यह आसानी से ऑपरेट कर सकता है। इसके अंदर रोबिश केमिकल, बायोलॉजिकल, रेडियोलॉजिकल, न्यूक्लियर ये सारे प्रोडक्शन मेजर्स लगाए गए हैं। यानी कि इन किसी भी तरीके से अगर किसी भी तरीके का हमला किया जाता है तो ये व्हीकल उन लोगों को बचा सकता है जो इसमें तैनात होंगे। तो ये उस पूरे एरिया में आसानी से प्रोडक्शन दे सकता है। सिर्फ इतना ही नहीं, ये किसी भी तरीके के स्ट्रॉन्ग सरफेस के ऊपर चल सकता है, सॉफ्ट सरफेस पर चल सकता है। इसके अलावा ये टॉप हाइट्स पर जा सकता है और पानी में तैरने की कैपेबिलिटी के साथ भी इसे इंटीग्रेट किया जा रहा है। भविष्य में प्लान है कि इसे जल्द ही सेना में शामिल किया जाए। अभी तो फिलहाल इसकी टेस्टिंग की जा रही है, लेकिन ये भारतीय सेना के लिए एक बहुत ही बड़ा और आधुनिक हथियार बनने वाला है। यदि आप हमारी इस बात से सहमत हो तो कमेंट बॉक्स में यस जरूर लिखिएगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट की बात की जाए तो सेम इसी तरीके का एक व्हीकल या फिर कहें इससे और ज़्यादा एडवांस जेएसडब्ल्यू ग्रुप की तरफ से बना करके तैयार किया जा चुका है और सिर्फ तैयार नहीं किया गया बल्कि भारतीय सेना को सौंपा जा चुका है। जानकारी के मुताबिक करीब छियानवे यानी कि ninety six A T O R N one two double zero specialist mobility vehicles Indian army को सौंपे गए हैं जेएसडब्ल्यू ग्रुप की तरफ से। इसको बनाने में जेएसडब्ल्यू ग्रिस्को और जेएसडब्ल्यू ग्रुप दोनों ने एक साथ मिलकर के काम किया और फाइनली इसे तैयार किया गया है। इसे बनाने में करीब 250 करोड़ रुपए की लागत आई है और इनका प्रदर्शन 15 अगस्त 2024 को भी किया गया था। और भविष्य में इसी तरीके के और व्हीकल्स तैयार की जाने की तैयारी है, जिसमें यूके की कंपनी पेट्रो लिमिटेड, जेएसडब्ल्यू डिफेंस और जेएसडब्ल्यू ग्रिस्को के साथ मिलकर के काम किया जाएगा। फिलहाल यूके की इस कंपनी के साथ लाइसेंस लेते हुए जेएसडब्ल्यू ग्रुप ने पंजाब के अंदर ही इसका प्रोडक्शन किया है, यानी कि सारी चीजें देश के अंदर की गई हैं। इसमें लगे हुए सभी प्रकार के इक्विपमेंट्स एंड कंपोनेंट्स भारत से ही तैयार किए गए हैं। इसका इस्तेमाल की बात की जाए तो एक तरीके का आधुनिक व्हीकल है जिसमें सेना के लिए सामने आने वाली सभी तरीके की चुनौतियों से निपटा जा सकता है। ये जल, बर्फ, कीचड़, रेत हर जगह पर आसानी से चल सकता है और इसे उसी लिए तैयार किया गया है जिससे हम चाहे हमारा नॉर्थ ईस्ट का सेक्शन एकदम एक्सट्रीम पे हो या फिर हिमालयन रीजन, आसानी से सेना की गतिविधियों को यहाँ पर आसान किया जाए। इसीलिए इस तरीके के व्हीकल्स को डिजाइन करने का कॉन्ट्रैक्ट कुछ समय पहले जेएसडब्ल्यू के हाथ में सौंपा गया था और अब फाइनली ये भारतीय सेना को डिलीवर किए गए हैं। जल्द ही इसमें और ज़्यादा एडवांसमेंट की जाएगी, कई तरीके के और हथियार और तमाम सामग्री इसमें इंटीग्रेट करते हुए इसे और ज़्यादा ताकतवर बनाने के ऊपर काम किया जा रहा है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट की बात की जाए तो फिलीपींस और अमेरिका से सामने निकल के आ रही है, जहां फिलीपींस को हमने कुछ समय पहले ब्रह्मोस मिसाइल एक्सपोर्ट की थी, वहीं सेम अमेरिका ने भी फिलीपींस को एडवांस मिसाइल सिस्टम एक्सपोर्ट करने शुरू कर दिए हैं और जस्ट ब्रह्मोस के बगल में कुछ एडवांस मिसाइल सिस्टम पहुंचाए जा चुके हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक अमेरिका ने फिलीपींस में मीडियम रेंज की मिसाइल सिस्टम तैनात कर दी है। इसको लेकर के चीन की चिंताएं पहले से और ज़्यादा बढ़ चुकी हैं। पहले से ही चिंता बढ़ी थी चीन की, क्योंकि भारत ने ब्रह्मोस मिसाइल एक्सपोर्ट की थी, लेकिन जब अमेरिका और भारत एक साथ मिलकर के चीन के अगेंस्ट खड़े हो चुके हैं तो डेफिनेटली इससे चीन को बुरा तो लगना ही था। और ज़्यादा डिटेल्स की बात की जाए तो फिलीपींस के विदेश मंत्री एनरिक मनालो ने कहा कि चीन ने पिछले कुछ समय में जो फिलीपींस को लेकर के अपनी हरकतें सामने जाहिर की हैं, इससे हम खासा नाराज हैं और इसी चीज़ को लेकर के हमने अमेरिका से मदद मांगी और हमें खुशी है कि अमेरिका ने हमारी मदद की है। वहीं इसी चीज़ को लेकर के अमेरिका सेना से बातचीत की जाती है, जहां पर उन्होंने कहा कि हम ज़मीन से मार करने वाली मीडियम रेंज की मिसाइलें फिलीपींस को सौंप दिए हैं, जिसमें मिसाइल सिक्स के साथ Tomahawk land attack missile launch करने की क्षमता है। हैरानी की बात यह है कि जहां एक तरफ अभी फिलीपींस और चीन एक दूसरे के आमने सामने थे, फिलीपींस के साथ लगभग भारत खड़ा हुआ था अपनी मिसाइल्स भेज करके, वहीं अब फिलीपींस के साथ भारत अमेरिका दोनों एक साथ खड़े हैं, जो चीन के लिए और चिंताओं का विषय है। बाकी भविष्य में चीन इन बड़ी समस्याओं से कैसे निपटता है आने वाले समय में पता चलेगा। बाकी क्या कुछ मानना है आपका इन सभी खबरों पर हमें कमेंट्स में जरूर बताइए। यदि आपको हमारे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो आज के इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। वंदे मातरम, भारत माता की जय।